अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, आज हम एसएसटी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप अपनी बुक देख लीजिए। आपकी बुक का नाम है सोशल प्लानेट, क्लास सेवन की आपकी एसएसटी की बुक है। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह आपको सिलेबस बता देते हैं। तो हमारा एनुअल का सिलेबस चल रहा है, तो उसके लिए आप सबसे पहले कंटेंट ओपन कर लिए कि आपको सिलेबस बताएँ। चलिए यहाँ पर कंटेंट पे देखिए, हमने ऑलरेडी आपको एनुअल का सिलेबस मार्क कर रखा है। ज्योग्राफी का नहीं बताया मगर हिस्ट्री सिविक्स का मार्क कर दिया है। तो पहले आप हिस्ट्री सिविक्स का दोबारा देखिए। हिस्ट्री में आपका चैप्टर नंबर एट और चैप्टर नंबर टेन, ये दो चैप्टर्स हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर नाइन जो है वो हमने हटा दिया है, आपके एग्जाम में नहीं आएगा मगर आपको पढ़ना ज़रूर चाहिए, कम से कम आपको पता तो होना चाहिए इस चैप्टर में है क्या। तो ये आपको पढ़ना है घर पे, ठीक है, मगर एग्जाम में इसमें से कुछ नहीं आएगा, ठीक है। एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ यही दोनों चैप्टर आएंगे। कौन कौन से? चैप्टर एट और चैप्टर नाइन, जिसमें चैप्टर एट में हम यहाँ पर शुरुआत कर चुके थे। इसमें हमने पार्ट ट्वेल्व तक कंप्लीट करा दिया है, पार्ट थर्टीन जो हमारा है वो बाकी रह गया है, ठीक है। तो पार्ट ट्वेल्व तो कंप्लीट है, इसका पार्ट थर्टीन हमें करना है जो कि आज हम करेंगे। आप ज्योग्राफी में छोड़िए, हिस्ट्री में आइए। हिस्ट्री में देखिए, सॉरी सिविक्स में आइए। सिविक्स में भी हमारे दो चैप्टर हैं हमारे एनुअल में, चैप्टर ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट, ठीक है। जेंडर इनइक्वलिटी और मार्क मार्केट अराउंड अस, ये दोनों हमारे सिविक्स में बाकी रह गए हैं। आज हमारा जो बाकी चैप्टर पूरा नहीं हुआ था, चैप्टर नंबर एट हमारा कंप्लीट नहीं हुआ था, ठीक है, ये हम करेंगे chapter number eight. Page number fifty two open कर लिए। सबसे पहले पेज नंबर फिफ्टी टू ओपन कर लिए और देखिए हमने क्या क्या पढ़ाया था इसमें। पेज नंबर फिफ्टी टू देखिए, हमने यहाँ पर पार्ट ट्वेल्व स्टार्ट किया था। हमने बताया था कि जिस दिन पार्ट ट्वेल्व की वीडियो हो उस दिन की डेट यहाँ लिख दिएगा। उसके बाद हमने devotional path to the divine शुरू किया, इसमें हमने भक्ति मूवमेंट पूरा पढ़ा, ठीक है। फिर इसमें हमने पढ़ा चोला और पांड्याज ने कैसे भक्ति को फैलाया, उसमें क्या क्या कंट्रीब्यूशन किया, उसमें योगदान दिया, मतलब सिंपल हम ये कह सकते हैं। उसके बाद हमने अलग अलग भक्ति अलग अलग भक्ति मूवमेंट को चलाने के लिए अलग अलग जो साधु सेंट थे उनके बारे में हमने पढ़ा पढ़ा। पहले हमने पढ़ा आदि शंकराचार्य, क्या हमने उनके बारे में पढ़ा पहले, सबसे पहले पढ़ा हमने आदि शंकराचार्य के बारे में। उसके बाद हमने पढ़ा रामानुजाचार्य, फिर सेंट रामानंदा, फिर उनके बाद हमने पढ़ा चैतन्य चैतन्य महाप्रभु, इनके बारे में हमने पढ़ा, ठीक है। इन्होंने क्या क्या नॉलेज दी, क्या कहते थे ये भक्ति के हिसाब से, क्या बोलते थे भक्ति के बारे में। फिर मीराबाई आई जो कि कहाँ की रानी थी, राजपूत प्रिंसेस थी, जिनकी शादी मेवाड़ की फैमिली में हुई थी, ठीक है। फिर उसके बाद हमने पढ़ा कबीर के बारे में, कबीरदास, जिस कबीर के दोहे आपने सुने होंगे, उनके बारे में पढ़ा। फिर हमने सूरदास के बारे में स्टडी की। इनके बाद आए तुल, तुलसीदास। मतलब सिंपल सी बात करें, हमने रीडिंग पूरी कंप्लीट कर ली थी, ठीक है। रविदास के बारे में पढ़ा, फिर हमने गुरु नानक के बारे में पढ़ा, इनके ग्यारह जो पूरे सॉरी दस जो गुरु हैं उनके नाम पढ़े हमने, वो कब से कब तक गुरु रहे ये पढ़ा। फिर सूफीज़, जो सूफ़ी मूवमेंट शुरू हुआ उसके बारे में पढ़ा, उनकी फ़िलासफ़ी क्या थी, ठीक है, उन सूफ़ी मूवमेंट में क्या क्या सिखाया जाता था, सूफ़ी क्या कहते थे, इस्लाम के हिसाब से क्या बोलते थे वो लोग, ये बताया हमने। फिर उसके बाद हमने सूफ़ी ऑर्डर एंड टीचिंग्स के बारे में स्टडी की पूरा। हमने ये पैराग्राफ पढ़ने के बाद यहाँ नेक्स्ट पढ़ा हमने common things of Bhakti saints.
सब पढ़ा हमने, ठीक है। इसमें कि सूफी ऑर्डर क्या था, टीचिंग्स क्या थी, ये पूरा पढ़ने के बाद हम यहाँ पर आ गए common things in Bhakti and saint. Bhakti saint और सूफीज़ के बीच में जो कॉमन चीज़ें हैं वो लोग क्या क्या कॉमन टीचिंग्स क्या थी उनकी, वो पढ़ा हमने। फिर मार्टिन लूथर किंग के बारे में पढ़ा। मार्टिन लूथर जो थे रिफॉर्मर थे किसके, क्रिश्चियनिटी के अंदर इन्होंने काफ़ी काम किया है, ठीक है। इसमें इन्होंने बताया कि काफ़ी जो क्रिश्चियंस हैं वो ऐसे ऐसे चीज़ें करते हैं जो कि हमारे बाइबल में नहीं दिए हैं, बाइबल के हिसाब से वो गलत है। तो इन्होंने ये सारी चीज़ें बताई, उन्होंने टीचिंग्स बताई। उसके बाद हमने सेंट कबीर की स्टडी की, उनकी लाइफ के बारे में हमने पढ़ा कि कहाँ पैदा हुए, कैसे पैदा हुए, लोग बाग क्या बताते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि ऐसे पैदा हुए थे, उस घर में पैदा हुए थे, कुछ लोग कहते हैं वहाँ पैदा हुए थे। तो उनकी लाइफ के बारे में हमने यहाँ पर पूरा स्टडी किया था नेक्स्ट पेज तक। फिर हमने यहाँ पर कहा था कि हमने यहाँ पर पार्ट ट्वेल्व कंप्लीट हो गया है और नेक्स्ट एक्सरसाइज जो हमारी, हमारा नेक्स्ट पार्ट था वो था पार्ट थर्टीन, जो कि सिर्फ और सिर्फ आज हम पार्ट थर्टीन करने जा रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ उसमें क्या है हमारा, सिर्फ और सिर्फ हमारा क्या है, एक्सरसाइज है। यहाँ पर आपका पार्ट ट्वेल्व कंप्लीट हो गया था, हमने पिछली बार लिखवाया था, अगर आपने वीडियो देखी होगी तो आपने भी लिखी होगी। फिर उसके बाद हमने कहा था यहाँ पर आप लिख लिए पार्ट थर्टीन स्टार्टेड, जो कि आज हमारा पार्ट थर्टीन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। हमारे पार्ट थर्टीन की वीडियो है ये आज जो हम पढ़ा रहे हैं आपको, ठीक है। चैप्टर नंबर हमारा कौन सा है यहाँ पर, अब नेक्स्ट हमारा है, एक मिनट, चैप्टर नंबर हमारा एट्थ है, ये वाला, ये वाला हमारा चैप्टर नंबर एट है। तो एट्थ हमारा पार्ट थर्टीन चल रहा है आज। इसमें हमें एक्सरसाइजेस करनी है क्योंकि बाकी काम तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इस जो हमारा पढ़ने का है सब रीडिंग का कर चुके हैं। यहाँ पर देखिए the idea of single god is found in, sorry मैंने हेडिंग नहीं पढ़ी, हेडिंग है हमारी चूज द करेक्ट आंसर। आपको चूज द करेक्ट आंसर्स करने हैं, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, इसे आपको बुक में ही करना है। स्टार्ट करते हैं। पहला है यहाँ पर the idea of single god is found in. ये कह रहे हैं जो आइडिया था सिंगल गॉड का वो किसमें फाउंड होता है, किसमें मिलता है। तो हमने बताया था उपनिषद और भगवत गीता जितने भी थे सब में जो है ये आइडिया बताया गया है। जो ब्राह्मण थे या जो भी थे, जो हमने भक्ति मूवमेंट पढ़ा उसमें भी ये बताया गया कि idea of single gods, idea of single gods, हर कोई सिंगल गॉड की, एक गॉड की, सुप्रीम गॉड की बात कर रहा है। तो ये क्या है, बोथ ऑफ दीज, इन दोनों का ही सही आंसर है। तो ये क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, इस पर आप टिक कर दिए। यहाँ तक कि भगवत गीता में भी लिखा हुआ है कि एक ही गॉड को मानने के लिए, ठीक है, आइडिया ऑफ सिंगल गॉड की बात की गई है, सुप्रीम गॉड की बात की गई है। सेकंड है मीराबाई पॉपुलराइज कृष्णा भक्ति थ्रू। ये कह रहे हैं जो मीराबाई पॉपुलराइज हुई थी वो कृष्णा भक्ति करती थी किसके ज़रिए, सॉन्ग लिखती थी, गाने दोहाज लिखती थी, भजन लिखती थी। तो वो सॉन्ग ऐसे सॉन्ग लिखती थी जिन्हें राजस्थानी में और ब्रिज लैंग्वेज जो मैंने बताया था उस भाषा में जो है भजन कहा जाता है। और आजकल भी हम भजन को जानते हैं कि भजन क्या होते हैं। जो नॉन मुस्लिम्स होते हैं जब वो पूजा करते हैं, अपनी वर्शिप करते हैं, तो भजन गाते हैं, तो वो उनका सॉन्ग होता है, उसे भजन कहते हैं। तो इस पर किस पर लगेंगे आप, सी पर लगाएंगे टिक, ठीक है, भजन पर, पहले का भी सी और दूसरे का भी सी। फिर नेक्स्ट है हमारा थर्ड, थर्ड है हमारा रवि, रविदास वॉज बॉर्न इन। ये कह रहे हैं रविदास जो है किसमें बॉर्न हुए थे, किसमें कब पैदा हुए थे। तो रविदास कहाँ पैदा हुए थे, आगरा में, बनारस में, बरेली में या इलाहाबाद में। तो रविदास पैदा हुए थे बनारस में, ये बनारस में पैदा हुए थे। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, इस पर आप टिक कर दिए।
फिर बी है हमारा मैच द फॉलोइंग कॉलम। ये match the following column, column A column B दिया है, आपको इससे सिंपल मिलाना है। तो देखो अलग-अलग लोगों के यहाँ पर नाम दिए, अलग-अलग सेंट के नाम दिए, भक्त के नाम दिए, और ये बताना है वो भक्त किसके भक्त थे, ठीक है। नयानर्स किसके भक्त थे? ये थे डिवोटी ऑफ शिवा, ये शिवा के भक्त थे, ठीक है। फिर दूसरे हैं अलवर, ये किसके भक्त थे? ये थे विष्णु के, मतलब ये नयानर्स जो थे वो शिवा को मानते थे, शिवा को पूजा करते थे। अलवर जो है ये विष्णु की पूजा किया करते थे, मैंने बताया था पीछे आपको। रामानंदा, जो रामानंद, रामानंद जो थे, रामानंदा जो थे वो किसके भक्त थे? वो थे डिवोटी ऑफ शिवा, रामा, सॉरी किसके? डिवोटी ऑफ रामा, राम के भक्त थे ये। फिर मीराबाई, मीराबाई का मैंने बताया था ये किसकी थी? कृष्णा की, कृष्णा की भक्त थी ये, ठीक है, कृष्णा को मानती थी ये। तो ये सारे मैंने यहाँ पर नंबर लिख रखे हैं, आपको मैच करना है मैच कर दिए, नंबर लिखना है नंबर लिख दिए। ए के आगे फर्स्ट, बी के आगे थ्री, सी के आगे फोर, डी के आगे टू। हम अगर आपको लग रहा है मैं थोड़ा तेज़ और जल्दी बोल रहा हूँ तो थोड़ी स्पीड कम करके देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए स्ट्रेट ट्रू और फॉल्स, अब हम यहाँ पर ट्रू फॉल्स करेंगे वन बाई वन। पहला देखिए, Kabir is known as known for his dohas. ये बताइए क्या कबीर अपने दोहाज के लिए जाने जाते हैं? मतलब सिंपल ये पूछ रहे हैं कि कबीर का अपने दोहाज के लिए मशहूर हैं, जाने जाते हैं। तो हम सभी को पता है कबीर, कबीर के दोहाज बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, हर कोई जानता है। कबीर को लोगों को ये नहीं पता है कि कबीर जो है एक साधु थे, एक संत थे। ज़्यादातर लोग ये कहते हैं कि दोहा लिखने वाले थे। अगर नया बच्चा होता है पाँचवीं छठी क्लास का, उसने ज़्यादातर बस कबीर के दोहे पढ़े होते हैं, ठीक है। तो वो लग, उसे समझ में लगता है कि वो एक पोएम लिखने वाले हैं, एक दोहे लिखने वाले हैं, ठीक है। तो ये क्या है, बिल्कुल ट्रू बात है, बहुत ज़्यादा मशहूर हैं वो। सेकंड है Chaitanya was the devotee of Lord Ram. ये कह रहे हैं चैतन्य जो थे वो डिवोटी ऑफ लॉर्ड राम, मतलब राम के भक्त थे चैतन्य, तो ये गलत है, राम के भक्त नहीं थे चैतन्य, ठीक है, ये फॉल्स है। Mirabai was married to a Maratha. ये कह रहे हैं मीराबाई जो है वो मराठा से उनकी शादी हुई थी, मीराबाई की मराठा से शादी नहीं हुई थी, ये फॉल्स है, ठीक है। फोर्थ है Saguna means belief of God with a form. ये कह रहे हैं सगुना का मतलब होता है belief of God with a form, मतलब किसी ऐसे भगवान की, ऐसे खुदा की, ऐसे गॉड की, गॉड पर भरोसा करना जिसकी कोई फॉर्म हो, कुछ जिसकी कोई तस्वीर हो। तो ये क्या है, बिल्कुल ट्रू है, सगुना का मतलब यही था, ठीक है। फिर आया हमारा fill in the blanks. Fill in the blanks देखिए यहाँ पर चारों हैं, वन बाई वन हम कंप्लीट करेंगे। पहला है हमारा आदि ग्रंथ वॉज कंपाइल्ड बाय। ये बताइए आदि ग्रंथ जो है वो किससे कंपाइल्ड है, उसमें किसके बारे में लिखा गया है? तो मैंने बताया था गुरु नानक के बारे में लिखा गया है, और लिखा दूसरे ने था, लिखने वाला कोई और था, मगर जो कंपाइल्ड की गई चीज़ें थी वो किसकी थी, गुरु नानक की। तो यहाँ पर आप लिखेंगे गुरु नानक, ठीक है, यहाँ पर लिख दिए Guru Nanak, N A N A K है ये नानक। सेकंड है Shankaracharya was an advocate of. ये बताइए शंकराचार्य जो थे वो किसके एडवोकेट थे, उन्होंने क्या ऐसी बात कही थी? तो वो थे अद्वैता, अद्वैता डॉक्ट्राइन के। अद्वैता डॉक्ट्राइन, अद्वैता डॉक्ट्राइन में क्या कहा था शंकराचार्य ने कि एक ही गॉड पर भरोसा करना, सुप्रीम पावर के बारे में बताया था उन्होंने, ठीक है। तो इसका क्या हो गया, Advaita, A D V A I T A, Advaita, और doctrine D O C T R I N E doctrine, ठीक है स्टूडेंट्स।
फिर थर्ड है सूर सागर वॉज कंपोज बाय, ये बताइए सूर सागर किसके ज़रिए कंपोज की गई थी? ये सूरदास ने लिखी थी। किसने? सूरदास ने लिखी थी, सूरदास की ही थी और इन्होंने ही कंपोज की थी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सूरदास। फोर्थ क्या है, Mirabai was married into the royal family of Mewar. Mirabai की शादी किससे हुई थी? जो मेवाड़ की रॉयल फैमिली थी उसमें शादी हुई थी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हमारा यहाँ पर हो गया मेवाड़। पहला हो गया गुरु नानक, फिर अद्वैता डॉक्टराइन, तीसरा हो गया सूरदास, उसके बाद हो गया मेवाड़। ये चारों फिल करने के बाद अब आ जाइए नेक्स्ट एक्सरसाइज, जो हमारी एक्सरसाइज है answer these question in brief. अब एक्सरसाइज ई क्या है हमारा, यहाँ पर देखिए बच्चों, ये वाली एक्सरसाइज, ये वाली एक्सरसाइज हर बार की तरह हमें कॉपी में करनी होती है, इन कॉपी। बाकी जितनी भी मैंने कराई है वो सब बुक में, ठीक है, और ये वाली भी इन कॉपी, ये दोनों आपको कॉपी में करनी है, ठीक है। तो चलिए वन बाई वन हम अपनी आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस भी स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर हेडिंग देखिए, answer this question in brief. तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए यहाँ पर, answer this question in brief का एक्सरसाइज ई का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, who was Kabir and what were his teaching. ये कह रहे हैं कबीर कौन था, कौन थे कबीर, एक ही इंसान था तो थे की जगह हम था यूज़ करते हैं, इसलिए इज्जत देने के लिए हम थे कह देते हैं। चलिए, तो कबीर कौन थे और उनकी टीचिंग क्या थी, तो कबीर वाले पार्ट पे आइए, आंसर नंबर फर्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर बताना है एक्सरसाइज ई। तो कबीर के बारे में अभी हमने पढ़ा है, कबीर कौन थे, यहाँ पर देखिए पेज नंबर 54 पर, पेज नंबर 54 पर इनके बारे में लिखा हुआ है कबीर कौन थे। यहाँ पर देखिए, the most famous teacher of Bhakti movement was Kabir, he was born in fifteen century near the city of Banaras. इस चैप्टर के आंसर थोड़े बड़े होंगे, ठीक है। He was brought up in family of Muslim weavers, we got information about him from a collection of verses called Sakhis and Pads compose by him. तो ये हमें यहाँ से लिखना शुरू करना है, ठीक है, मुस्लिम वीवर्स। उसके बाद ये लाइन नहीं लिखनी है, he became the greatest saint of his time and the most famous disciple of Ramananda, ठीक है। फिर उसके बाद ये बीच वाली लाइन छोड़ के डायरेक्ट यहाँ से यहाँ तक आ जाना है। मैं ऐसा करता हूँ, इसे मार्क कर देता हूँ, लाइन ही कर देता हूँ। तो ये आपको जो मैं लाइन कर रहा हूँ सिर्फ ये लिखना है। पहले बताना है कबीर कौन थे, ठीक है। ये जो है बनारस में पैदा हुए थे, बहुत मशहूर। He became the greatest, he became the greatest saint of his time and the most famous disciple of Ramananda. Ramananda के बहुत फेमस जो है स्टूडेंट भी रहे ये। He believe in one form formless God, reject both Vedas and Quran and the supremacy of Brahmans and mullahs, ठीक है। ये भी इसी में, यहाँ से ये भी इसमें, Vedas, Quran and the supremacy of Brahmans and mullahs, mullah. Kabir draw his follower from among both Hindus and Muslims. और इसमें जो है इनका जो है यहाँ पर लिखा है फिर ये some of his composition were later collected and preserve, ये सब नहीं करना है हमें, बस ब्राह्मण एंड मुल्लास तक। उसके बाद he condemn major religious tradition, he refuse to accept the superiority of Brahmans, the follower of Kabir today are known as Kabir Panth. तो हमें यहाँ से करना है, यहाँ से ही से लेकर he condemn major religious traditions, he refers to accept the superiority of the Brahmans, the follower of Kabir today are known as Kabir Panth. यहाँ तक। अब स्टार्ट कैसे करेंगे आंसर, इस, इस यहाँ से आपका शुरू होगा द मोस्ट से लेकर पूरा वीवर्स तक, उसके बाद यहीं से आगे इसके आगे से लिखेंगे ही से लेकर पूरा मुल्ला तक, उसके बाद ही से लेकर पंथीस तक। ये आपका क्या हो गया, आंसर नंबर फर्स्ट हो गया। एक्सरसाइज ई है ना, तो एक्सरसाइज ई भी लिख दी हमने। पेज नंबर कौन सा है, 54 पर है आंसर नंबर फर्स्ट, जो मैंने टिक लगाया आप एक बार देख लिए, ठीक है। आंसर नंबर फर्स्ट हो गया हमारा, ये आंसर नंबर फर्स्ट हो गया ये। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, अब पेज नंबर 54 लिख लेंगे, यहाँ पर मेंशन कर दिए पेज नंबर 54, ये पेज नंबर 54 पे ना हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, how did the Chola and Pandya king contribute to the growth of the Bhakti movement. Chola और पांड्या किंग ने किस तरीके से जो कंट्रीब्यूशन किया, योगदान दिया भक्ति मूवमेंट को बढ़ाने में। तो पेज नंबर शुरुआत में ही हमने जब बताया था चोला एंड का, उसका कंट्रीब्यूशन पढ़ाया था, तो क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर देखिए यहाँ पर है, शुरुआत में ही देखिए चोला 52 पर चोला एंड पांड्या पेट्रोनाइज भक्तिज, ठीक है, चोला एंड पांड्या पेट्रोनाइज भक्तिज, ये पेज नंबर 52 पर है। तो इसका आंसर पहले यहाँ पर लिख लिए पेज नंबर 52, ये हमारा कहाँ पर है, पेज नंबर 52 पर है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर, ठीक है, एक्सरसाइज ई। चलिए आइए इसका क्वेश्चन देखिए। The Chola and Pandya king also contribute to growth of the Bhakti movement. They built many temples around many shrines between the 10th and the 12th centuries. The saint poet visited these shrines and sang songs of Bhakti, which strengthened the bond between the Bhakti tradition and temple worship. तो यहाँ तक तो आपको ये करना ही करना है, ठीक है, टेम्पल वर्शिप तक। इसके बाद कुछ ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है, बस अब मैं यही तक करना है। तो ये क्या हो गया हमारा, ये क्या हो गया, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हमारा क्या हो गया, आंसर नंबर 2 हो गया। एक्सरसाइज कौन सी है, यहाँ पर देखिए मैं लिख देता हूँ आंसर नंबर 2, इसलिए मैंने थोड़ी मोटी पेंसिल यूज़ करी है आज कि आपको डार्क डार्क लिखूंगा तो दिख, दिख जाएगा, ठीक है। ये क्या है, आंसर नंबर 2 है स्टूडेंट, आंसर नंबर 2 है। दोबारा यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, ये हो गया हमारा आंसर नंबर 2 है। एक्सरसाइज कौन सी है, एक्सरसाइज है हमारी ई, ठीक है, answer number 2 exercise E, page number 52, ठीक है स्टूडेंट्स। ये हमारा आंसर हो गया, जहाँ तक मैंने टिक लगाया वही करना है आपको। फिर आ जाइए क्वेश्चन नंबर 3 पर। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर 3 है who were the Sufis and what were their main teaching. ये कह रहे हैं सूफीज कौन थे और उनकी मेन टीचिंग्स क्या थी। तो सूफीज कौन थे, अब सूफीज वाले पे आ जाइए। पेज नंबर ये है हमारा, यहाँ पर देखिए पेज नंबर है हमारा 55 पर सूफीज। पहले तो सूफी के बारे में बताएंगे, उनकी मेन टीचिंग क्या थी। Sufis were a sect of Muslim theologians who left a great impact on the Indian society. The term Sufi is generally used for a Muslim sage or a saint. The basic ideas of Sufis are to be found in the Quran and the tradition of the Prophet. The Sufis accept the Quran as the holy word of the God. They accepted Muhammad as the Prophet and the authority of the Quran.
यहाँ से तो हमारा पूरा ये इंट्रोडक्शन हो गया, मतलब सूफी थे कौन। दूसरा क्वेश्चन, इसी में दो क्वेश्चन पूछे हैं एक ही क्वेश्चन में। देखिए, हु वर सूफी, पहले सूफी हैं कौन एंड उनकी टीचिंग्स क्या थी, मेन टीचिंग्स क्या थी। तो यहाँ पर देखिए मेन टीचिंग्स इसमें भी बताया गया है, ठीक है, अ, सूफी ऑर्डर और उनकी टीचिंग्स के बारे में बताया है, मगर हम यहाँ से करेंगे, एक मिनट, ये देखिए सूफी ऑर्डर एंड टीचिंग्स इसके अंदर जिक्र हुआ है, मगर हम ये कहाँ से करेंगे, इसमें से ही करेंगे। ये रहा सूफी फिलॉसफी, इनकी फिलॉसफी क्या थी, तो इसमें बताना है हमें सूफी की फिलॉसफी क्या थी, इनकी मेन टीचिंग्स क्या थी कि इस्लाम प्रोपेगेटेड स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म, कि इस्लाम जो है स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म को प्रोपेगेट करता है। It reject idol worship and considerable simplify rituals of worship into collective prayers, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो आंसर थोड़ा बड़ा हो जाएगा, तो ऐसा करते हैं हम, ये आपको करने हैं तीनों, ये तो करने हैं। और आप हेडिंग क्या डालेंगे, देखिए मैं बता रहा हूँ, ये वाला छोटा कर देते हैं यहाँ से, ये आप लिख लिए मुस्लिम, मुस्लिम से तक लेकर, ठीक है। यहाँ से लिख लिए Sufi were sect of Muslim theologians who left a great impact on the Indian society, the term Sufi is generally use for a Muslim sage और अ सेंट, ठीक है, मुस्लिम सेज और अ सेंट, यहाँ तक हो गया। The basic ideas of Sufis are to be found in the Quran and the tradition of the prophet, ये हमें पूरा नहीं करना है, ठीक है, बस हमें यहाँ तक लिखना है ये, उसके बाद यहाँ से लिखना है ये, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, आंसर नंबर कौन सा है, आंसर नंबर देखिए वापस, क्वेश्चन नंबर थ्री है ना, क्वेश्चन नंबर थ्री है, who were Sufis. Page number कौन सा है हमारा, पेज नंबर है फिफ्टी फाइव पर, पेज नंबर फिफ्टी फाइव पर। तो यहाँ पर आप लिखेंगे आंसर नंबर थ्री एक्सरसाइज ई, यहाँ से शुरू हो रहा है यहाँ तक। उसके बाद आप लिखेंगे the main teaching of Sufis या सूफी फिलोसफी करके ही आप लिख लेंगे, सूफी फिलोसफी यहाँ से लेकर पूरा, ठीक है। यहाँ ये पूरे चारों पॉइंट, ये पांचवा नहीं लिखना है आपको, ये नहीं लिखना है, ठीक है। ये आंसर नंबर थ्री हो गया यहाँ तक, यहाँ तक हो गया आंसर नंबर थ्री, यहाँ तक कंप्लीट हुआ है आंसर नंबर थ्री, यहाँ तक कंप्लीट हुआ है, बार बार बता रहे हैं, कोई गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। पेज नंबर फिफ्टी फाइव पर है तो आप पेज नंबर मेंशन कर दिए, यहाँ लिख दिए page number fifty five. Next question, question number four, name any two bhakti, bhakt, bhakti saints and write short note on these. ये कह रहे हैं किसी भी दो भक्ति सेंट के नाम बताओ और उसके ऊपर उनके दो सेंट लिखो, क्या लिखो, दो नोट्स लिखो। तो देखो ये जो है क्वेश्चन आपको हमें होमवर्क देना चाहिए, इतना आसान क्वेश्चन है, चलिए एक बार देख लेते हैं, आपको आइडिया देते देते हैं, करना आपको ये, ठीक है। तो देखिए भक्ति सेंट के बारे में बात करें तो भक्ति सेंट्स की बात, बात करें अगर यहाँ पर तो ये बहुत सारे हैं। एक है हमारे आदि शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, उसके बाद सेंट रामानंदा, उसके बाद चैतन्य महा, महाप्रभु। तो ये सब क्या है, ये सब भक्ति सेंट ही तो हैं। तो आपको सिंपल दो नाम बताने हैं और नाम बता के उनके बारे में लिखना है। तो आप क्वेश्चन कैसे लिखेंगे, मैं आपको आंसर बताता हूँ। Name any two bhakti saints and write their, write the short note on these. तो आप पहले लिखेंगे टू भक्ति सेंट्स आर, क्या लिखेंगे, टू भक्ति सेंट्स, उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे आर, आर के बाद अब आपके ऊपर है आप कौन से भक्ति सेंट्स का नाम लिखेंगे। तो चलिए हम बता ही देते हैं इसका आंसर, आंसर नंबर फोर।
आज के बाद लिख लीजिएगा, पहले लिख लीजिएगा यहाँ पर आदि शंकराचार्य, ठीक है, आदि शंकराचार्य एक नाम लिख लीजिएगा आदि शंकराचार्य, ठीक है। फिर उसके इनके बारे में लिखना है आदि शंकराचार्य से लेकर पूरा कहाँ तक, कहाँ तक, यहाँ तक, अद्वैता तक। ये नहीं लिखनी है लाइन। ये क्या हो गया हमारा आंसर नंबर फोर है एक्सरसाइज ई का, इसका पहला पॉइंट। पहले हमने आदि शंकराचार्य के बारे में लिख लिया, अब दो के बारे में लिखना है तो हम रामानुजाचार्य के बारे में लिखेंगे, तो ये थोड़ा बड़ा ही है, ठीक है, ये थोड़ा बड़ा है। चलिए रामानुजाचार्य के बारे में लिख रहे हैं। दूसरे हमारे हो गए ये, ये हमारे दूसरे हो गए, ये हमारे पहले सेंट हो गए, ठीक है। और यहाँ से लेकर हमें पूरा लिखना है कहाँ तक, कहाँ तक, Surrender to the God, Tamil Nadu in the eleventh century, he was advocate of the doctrine of Vesh, Vishishta Dvaita. Vishishta Dvaita के कौन थे ये? डॉक्ट्राइन ऑफ विशिष्टा द्वैता, द्वैता के कौन थे ये? एडवोकेट थे। एडवोकेट वैसे अब वकील कहते हैं, मगर इन्होंने ये शुरू किया था इसलिए एडवोकेट इन्हें कहा जा रहा है, ठीक है। तो हमें देखो क्वेश्चन का आंसर कैसे लिखना है। आप यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन में आएंगे, क्वेश्चन उतारेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर उतारने के बाद आप आंसर शुरू करेंगे और लिखेंगे two Bhakti saints are, two Bhakti two Bhakti saints are करके फिर आप दो नाम लिखेंगे जो मैंने दोनों नाम बताए, और वो नाम कौन-कौन से होंगे? पहला वन डाल के लिखेंगे आदि शंकराचार्य, दूसरा डाल के लिखेंगे रामानुजाचार्य। फिर आदि शंकराचार्य दोबारा नाम लिखकर अगली लाइन में उनके बारे में यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे, यहाँ से यहाँ तक लिखने के बाद फिर दोबारा से रामानुजाचार्य अगली लाइन में लिखकर इनके बारे में यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे। Answer number four, answer number four exercise E का यहाँ पर सेकंड पॉइंट हो गया ये कंप्लीट, ठीक है। मैं बड़ा बड़ा साफ साफ लिख रहा हूँ कि आपके मोबाइल में नजर आ जाए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए अब एक्सरसाइज एफ का, who was Guru Nanak, write a short note on the teaching of Guru Nanak. Guru Nanak कौन थे, उनकी टीचिंग के ऊपर शॉर्ट नोट लिखना है। तो मैंने बताया था जब भी नोट की, नोट की बारी आए, जब नोट की बारी आए, पैसों वाले नोट नहीं, नोट्स बनाना, ठीक है, मतलब डेटा। तो नोट अगर तैयार करने की बात करें तो उसमें थोड़ा सा आंसर बड़ा हो जाता है। तो गुरु नानक वाले पार्ट पे आ जाइए, पेज नंबर क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर देखिए, पेज नंबर 55, गुरु नानक के बारे में यहाँ पर लिखा है। Guru Nanak was born in Tamil Nadu, ननका, Nankana Sahib, present day in Pakistan in 1469, ठीक है, ये तो इनके बारे में बात कर रहे हैं हम। He was the founder of Sikh religion and influence by a Sufi saint Kabir, यहाँ से शुरू होता है इनका, ठीक है। Guru Nanak preach strict monotheism and emphasize preach strict monotheism. मैंने बताया था मोनोथीज का मतलब ये होता है कि एक गॉड पर, एक भगवान पर, एक खुदा पर भरोसा करना, एक ही खुदा को मानना, ठीक है। And emphasize the necessity of the worshipping God through love, ठीक है। ये सब टीचिंग भी इसमें आ रही है, ठीक है, ये इनकी टीचिंग ही चल रही है, यहाँ से पूरा सब इसके बारे में इनका साथ साथ सभी चल रहा है, टीचिंग वीचिंग सब इसमें आ रहा है, ठीक है। उन्होंने मोनोथीज के बारे में बताया। ये अगर आप लिखना चाहें, ये जब लिखना चाहते हैं बच्चे जब उन्हें मीनिंग याद करना होता है, तो ये मीनिंग ही दिया है मोनोथीज का। And emphasize the necessity of the worshipping God through love, ठीक है। बस इतना ही है, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, तो बस इतना ही लिखेंगे हम, हम इसमें इतना ही लिखेंगे। आंसर नंबर फर्स्ट हो गया। नोट लिखने की बारी आती है तो वैसे तो ज़्यादा बड़ा ही होता है, तो हम ज़्यादा करेंगे नहीं।
ये थोड़ा सा और ऐड कर लेते हैं इसमें, तो ये वाली और चीज़ लिख लीजिएगा इसमें, ही instituted the institution of Panch Pyaras and five custom, ये वाली लाइन और ले लीजिएगा, ये मेन लाइन है बहुत ज़्यादा। फाइव कस्टम, अब आपको फाइव कस्टम पूरा एक्सप्लेन भी करना पड़ेगा, फाइव कस्टम है क्या इसके बारे में बताना पड़ेगा, तो ये थोड़ा आंसर बड़ा ही होगा, कितनी भी कोशिश कर लें छोटा नहीं हो पा रहा है। तो पहले हमें यहाँ से लव तक लिखना है, लव के बाद ही इंस्टीट्यूशन से लेकर पूरा ये, ये पूरा लिखना है, इसमें कुछ नहीं छोड़ना है, यहाँ तक, यहाँ तक आंसर कंप्लीट है बच्चों, यहाँ तक आंसर कंप्लीट है, यहाँ तक आंसर कंप्लीट है। दोबारा देखिए, यहाँ से लेकर पहले यहाँ तक लिखना है, ये अगर लाइन लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिएगा, मैं अंडरलाइन कर देता हूँ इसके नीचे भी। यहाँ तक लिखने के बाद फिर यहीं से कंटिन्यू कर देना है और यहाँ तक लिखना है। ये आंसर नंबर फर्स्ट होगा। एक्सरसाइज, एक्सरसाइज एफ है हमारी, एक्सरसाइज हमारी एफ है, ठीक है। Answer number first exercise F यहाँ तक कंप्लीट हो गया, ठीक है। चलिए दोबारा नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। और हाँ, इसका पेज नंबर क्या है हमारा, पेज नंबर है 55, तो हम पेज नंबर 55 मेंशन कर देते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के आगे। यहाँ पर लिख दिए page number 55। Question number 2, who were Alvars, how were they different from Nayanars. ये बताइए अलवर कौन थे और वो नयानर्स से डिफरेंट कौन कैसे थे। तो मैंने बताया था भक्ति सेंट्स के बारे में जब हम पढ़ रहे थे, भक्ति के बारे में पढ़ रहे थे, तो यहाँ पर हमने दो तरीके से डिवाइड किया था, अलवर और Nayanars. There were two stream of Bhakti saint called Nayanars and Alvar. The Nayanar worship Lord Shiva and later they were called Shivas, Shaivas and in the fifteen century. और the Alvar called the Vaishnavas as they worship Lord Vishnu. Alvar कौन थे? वो लोग जो है वैष्णवास कहलाते थे क्योंकि वो विष्णु की पूजा किया करते थे। ये जो है दोनों एक दो ग्रुप था। The Bhakti philosopher preach love and reverence through their hymns. तो हमें सिंपल क्या करना है, ज़्यादा बड़ा आंसर नहीं लिखना है। क्वेश्चन नंबर हमारा 2 है, पेज नंबर हमारा कहाँ पर है, पेज नंबर 52 पर है। पहले पेज नंबर लिख लिए 52 पर। How are they different from Nayanars, Nayanars से डिफरेंट कैसे थे और अलवर्स थे कौन। तो दोनों हम अलग अलग नहीं लिखेंगे, एक ही साथ लिख देंगे आंसर नंबर 2 एक्सरसाइज एफ का। यहाँ पर देखिए, There were two stream of Bhakti saints called Nayanars and Alvars. The Nayanars worship Lord Shiva and the later they were called Shaivas in the 15th century. The Alvar were called the Vaishnavas as they worship Lord Vishnu. ठीक है, बस इतना ही करना है हमें, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आंसर छोटा ही ज़्यादा बेहतर है हमारा। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा कौन सा क्वेश्चन है बच्चों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 यानी आंसर नंबर 2 हो गया, एक्सरसाइज एफ। ठीक है, आंसर नंबर 2 एक्सरसाइज एफ, ये एफ लिखा है मैंने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 पे आ जाइए। Name 5 Bhakti saints and write a short note on any one. ये कह रहे हैं किसी भी 5 भक्ति सेंट्स के नाम लिखो और उनके क्या करो, शॉर्ट नोट लिखो। तो आंसर नंबर 3 देखो, किसी एक पर शॉर्ट नोट लिखना है तो आप लिखेंगे Five name of Bhakti saints are, क्या लिखेंगे, इसका आंसर कैसे लिखेंगे? आंसर नंबर थ्री कैसे शुरू करेंगे, चलिए मैं यहीं से बताता हूँ। पहले आ जाइए पेज नंबर फिफ्टी थ्री पर। तो आप पहले क्वेश्चन में ही लिखेंगे five name of Bhakti saints are, उसके बाद किसी इनके पांचों के नाम लिख दिएगा आप, ठीक है। आप आदिचार्य का नाम लिख दिएगा, ठीक है, फिर रामानुजा, यहाँ पर आदिचार्य का नाम लिखिएगा, इनका नाम लिखिएगा, फिर रामानुजाचार्य का नाम लिखिएगा, उसके बाद सेंट रामानंदा का नाम लिखिएगा, उसके बाद चैतन्य का नाम लिखिएगा, चैतन्य का नाम लिखने के बाद नेक्स्ट नाम लिख लीजिएगा कबीर, कबीर का नाम लिख लीजिएगा। पांचों नाम हो गए, ठीक है, पांच नाम हो गए। अब ये क्वेश्चन मैं आपको सही से टिक नहीं करा पाऊंगा, इसलिए आपको सुन के ही लिखना होगा। पहले क्या लिखना है आपको, क्वेश्चन में आइए, आपको देखिए आंसर नंबर थ्री मैं यहाँ पर लिखवा देता हूँ, ठीक है स्टूडेंट्स। थोड़ा मैं पेंसिल, दूसरी पेंसिल यूज़ करता हूँ, शार्प करके देखिए। आंसर नंबर थ्री मैं यहाँ पर थोड़ा सा शुरुआत लिखवा देता हूँ। आंसर नंबर थ्री यहाँ पर लिखेंगे आप, आ, यहाँ पर लिखेंगे फाइव भक्ति, भक्ति है ना, five Bhakti saints are. Writing जल्दी जल्दी कर रहे हैं, थोड़ी साफ नहीं आए, मगर पढ़ के जो हम बोल रहे हैं वो सुन लीजिएगा। फाइव भक्ति सेंट्स आर, अब यहाँ पर क्या करना है, हमें पांच नाम लिखने हैं आर के बाद, तो मैं यहीं से लिख देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ वन। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे नाम हैं। पहले हैं आदि शंकराचार्य, क्या आदि शंकराचार्य और रामानुजाचार्य। तो पहले हम इन दोनों के नाम लिख देते हैं। पहले लिखेंगे हम आदि शंकराचार्य, आदि शंकराचार्य, फिर सेकंड रामानुजाचार्य, ठीक है, रामानुजा, स्पेलिंग मिस्टेक हो सही कर लिएगा, रामानुजाचार्य, ठीक है। फिर थर्ड रामनंदा है आई थिंक थर्ड, ठीक है, तो हम देख लेते हैं। थर्ड है हमारे फिर ऐसी रामानंदा, उसके बाद चैतन्य। तो इन इसी तरह आपको क्या करने हैं बच्चों, यहाँ पर ये मैंने दो लिखे हैं, आपको तीन चार यहाँ पर लिखने के बाद ऐसी पाँच लिखने के बाद फिर ऐसे कॉमा यहाँ पर पाँच लिख लीजिएगा। पाँचों में से लिखने के बाद किसी एक पर छोटा सा नोट लिख देना है। तो हमने देखिए यहाँ पर नोट लिख रखा है, आदि शंकराचार्य का लिख रखा है, यही एक नोट ले लीजिएगा, यही वाला नोट ले लीजिएगा, ठीक है। ये हमारा आंसर नंबर थ्री हो जाएगा एक्सरसाइज एफ का। किसी एक पर नोट लिखना है, any one, note on any one, ठीक है। Answer number three exercise F. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर फोर क्या है देखिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, अब ये वाला आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, दोबारा बता देता हूँ। इसमें आपको लिखना है answer number three, five Bhakti saints are Adi Shankaracharya, Ramanujacharya, फिर कबीरदास और, अ, रामानंदा, ऐसी जो है हमारे पांच नाम लिखने के बाद आपको मैंने एक का बताया है, एक के ऊपर खाली नोट लिखना है। तो पांच नाम लिखने के बाद यहाँ पर देखिए एक के ऊपर नोट लिखना है, तो मैंने आदि शंकराचार्य के बारे में बताया है, इन्हीं का नोट लिख लीजिएगा, खाली आदि शंकराचार्य के लिख के उसके ऊपर नोट लिख लीजिएगा। लास्ट क्वेश्चन हमारा, हु वर सूफीज, सूफीज कौन थे, व्हाट डिड दे प्रीच, वो क्या प्रीच करते थे। हमने ये क्वेश्चन यहाँ पर पूरा पढ़ा दिया है। What common feature did they share with the saints, तो सूफीज कौन थे, ठीक है, और उनके वो क्या प्रीच करते थे, what common feature did they share with the saints, वो सेंट्स से क्या शेयर करते थे, क्या कॉमन चीज़ उनकी सेंट्स से थी। तो इसमें हम जो है क्वेश्चन में थोड़ा चेंज करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन नहीं करना है, क्वेश्चन ये नहीं करना है, आपको लिखना है what common feature did Sufi, यहाँ पर लिखना है what common feature did Sufis share with saints. यहाँ से यहाँ तक आपका क्वेश्चन है, खाली ये क्वेश्चन है आपका, ठीक है। What common feature did Sufis share with saints. तो आंसर नंबर 4 का यहाँ पर कॉमन फीचर्स देखिए, common things of Bhakti saints and Sufis, ये पूरा आपको लिखना है, ये भी और ये भी, यहाँ से लेकर ये पूरा हेडिंग और यहाँ तक, यहाँ से, ठीक है। ये आंसर नंबर 4 हो गया, एक्सरसाइज एफ हो गई, ठीक है। Answer number 4 exercise F, common things दोनों की हमने बता दी यहाँ पर। अब इसमें हमारा आंसर ख़त्म हो गया है। पेज नंबर 56 है, क्वेश्चन दोबारा देख लिए, ये हमारा, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये पेज नंबर 56 पर है, ठीक है। और देखिए क्वेश्चन आपको पूरा नहीं उतारना है, क्वेश्चन आपको क्या उतारना है, what common feature did Sufis share with saints, ठीक है, बस इतना लिखना है। पेज नंबर 56 पर मैंने इसका आंसर भी टिक करा दिया है। चलिए स्टूडेंट्स, अब हमारा यहाँ पर चैप्टर कंप्लीट हुआ, ये हमारा पार्ट भी कंप्लीट हुआ। इसके कंटेंट पे आइए, जैसे कि हमने बताया था आपका ये पार्ट 12 कंप्लीट हो चुका था, आज हमारा हुआ है पार्ट 13। तो हमारा ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है स्टूडेंट्स, ठीक है, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा जो बाकी है वो इसमें चैप्टर नंबर 10 बाकी है, लास्ट चैप्टर, फिर हमारा एनुअल का भी सिलेबस इसका कंप्लीट हो जाएगा। So thank you very much students, अस्सलाम वालेकुम।